जय माता दी, हर हर महादेव। सावन शुरू होने वाला है। 4 जुलाई 2023 से सावन का जो है आरंभ हो जाएगा और 31 अगस्त 2023 को इसका समापन होगा। तो देखिए, सावन में खान पान को लेकर हमारे शास्त्रों में बहुत ही विशेष नियम बताए गए हैं। इन नियमों का पालन करने से न सिर्फ हमारा स्वास्थ्य बेहतर होता है, बल्कि हमें भगवान शिव की कृपा का भी पूरा लाभ भी प्राप्त होता है। सावन का महीना भगवान शिव की भक्ति और माँ पार्वती की शक्ति को समर्पित होता है। सावन के महीने में पूजा पाठ से जुड़े कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। इसके अलावा खाने पीने में भी कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि सावन में साग खाना अशुभ होता है। इसके पीछे धार्मिक कारण भी माना गया है और वैज्ञानिक तर्क भी इसका समर्थन करते हैं। तो आइए जानते हैं कि सावन में साग खाने को लेकर क्या कहती हैं हमारे धार्मिक मान्यताएं और इसके पीछे वैज्ञानिक कारण भी क्या है। तो देखिए, शास्त्रों के अनुसार सावन में साग नहीं खाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को प्रकृति से बेहद ही प्रेम है। ऐसे में साग पात को तोड़कर खाना शुभ नहीं माना जाता है। ऐसा करने से शिव जी भी अप्रसन्न हो सकते हैं। वहीं दूसरी ओर वैज्ञानिक तरीके से अगर देखा जाए तो वैज्ञानिक क्या कहता है कि सावन के महीने में साग में पित्त बढ़ाने वाले तत्वों की मात्रा बढ़ जाती है, जो कि पाचन में समस्या पैदा करती है। दूसरी तरफ सावन में बारिश अधिक होती है और अधिक बारिश होने पर हरे साग में कीट पतंगों की संख्या भी बढ़ जाती है। ऐसे में उन्हें खाना अच्छा नहीं माना जाता है और सेहत को भारी नुकसान भी पहुंच सकता है। इसलिए सावन में जहां तक हो सके साग नहीं खाना चाहिए। सावन के महीने में देखिए, मौसम में पहले से ही नमी और ठंडक रहती है। दही की तासीर भी ठंडी होती है, तो ऐसे में दही का सेवन करने से आपको सर्दी जुकाम की समस्या भी हो सकती है। इसलिए अधिक ज़रूरी ना हो तो सावन के महीने में दही का भी प्रयोग नहीं करना चाहिए। सावन के महीने में दूध का सेवन करना भी नुकसानदेह माना जाता है। इसके पीछे भी धार्मिक और वैज्ञानिक दोनों ही कारण हैं। सावन में ऐसा माना जाता है कि गाय और भैंस जो हरा चारा खाती हैं, उसके साथ वे काफ़ी मात्रा में कीट पतंगों का भक्षण भी कर लेते हैं। इसलिए दूध में बैक्टीरिया होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। इसलिए सावन में दूध का सेवन कम से कम ही करें तो बेहतर होता है। सावन के महीने में भूल कर भी मांसाहार या फिर लहसुन प्याज जैसे कि तामसिक भोजन का सेवन ना करें। ऐसा माना जाता है कि ये चीज़ें शरीर में गर्मी पैदा करती हैं और इस वजह से आपका मन भोग वासना की तरफ ज़्यादा आकर्षित होता है, जो कि भगवान शिव की भक्ति में बाधा उत्पन्न करता है। इसलिए ज़रूरी है कि सावन के महीने में मांसाहार और लहसुन प्याज जैसे तामसिक भोजनों से दूरी बना के रखें, उनका सेवन ना ही करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये थी वो जानकारी सावन के महीने में जुड़े हुए कुछ नियमों की कि क्या करें और क्या नहीं करना चाहिए और क्यों नहीं करना चाहिए। इसका भी कारण आपको बताया गया है कि शास्त्रों के अनुसार इसका क्या कारण है और वैज्ञानिक के अनुसार इसका क्या कारण है। उम्मीद करती हूँ दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो लाइक करने के साथ साथ चैनल को भी अवश्य ही सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पे सेट कर लीजिएगा, जिससे कि जो भी नई वीडियो चैनल पे आएगी उसकी जानकारी समय से आप तक पहुंच सकेगी। Thanks for watching this video. जय माता दी, हर हर महादेव।